Doubtnut ऐप पर आप पूछ सकते हैं कक्षा छह से बारह तक के Maths का कोई भी सवाल।
Reduce the equation root three x plus y minus eight is equals to zero into normal form and then find the value of p and omega। ठीक है, तो p और omega के वैल्यू बतानी है और इसको normal form में कन्वर्ट करना है। यहाँ से अगर अपने इक्वेशन देखें तो इक्वेशन क्या गिवन है, जनरल फॉर्म में इक्वेशन गिवन है root three x plus y minus eight is equals to zero. तो मैं सबसे पहले अगर अपने इसको इस साइड राइट हैंड साइड में ले जाऊंगा तो यह जगह अपने पास root three x plus y is equals to eight. तो सबसे पहले कॉन्स्टेंट टर्म को अपने को क्या करना है, यहाँ पे पॉजिटिव फॉर्म करना, ठीक है, कॉन्स्टेंट टर्म को यहाँ पे पॉजिटिव फॉर्म करना। तो ये क्या आ गया, पॉजिटिव आ गया। अब मैं इसको नॉर्मलाइजिंग फैक्टर से डिवाइड करता हूँ, ठीक है। इसका अगर नॉर्मलाइजिंग फैक्टर देखें तो वो क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा रूट थ्री का whole square coefficient of x का whole square plus coefficient of y y का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट, ठीक है। तो इसको अपन यहाँ पे इसको डिवाइड कर देंगे, कोफिशिएंट ऑफ एक्स का whole square plus coefficient of y का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट। तो ये आ जाएगा अपने पास थ्री प्लस वन का स्क्वायर रूट, तो बेसिकली ये आ जाएगा फोर का square root which is equal to two. अब अपन टू से इस क्वांटिटी को डिवाइड कर देंगे, ठीक है। टू से अगर मैं इसको डिवाइड कर दूँ तो ये वैल्यू आ जाएगा root three by two into x plus यहाँ पे आ जाएगा ये one by two one by two into y equals to ये वैल्यू आ जाएगा एट बाई टू, ठीक है। ये यहाँ पे इसकी वैल्यू होगी। अब अगर अपन देखें तो ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ अपने पास root three by two into x plus one by two one by two into y equals to four. इसको अगर मैं नॉर्मल इक्वेशन स्ट्रेट लाइन के नॉर्मल इक्वेशन से कंपेयर करूंगा तो normal form में जो इक्वेशन होता है स्ट्रेट लाइन का वो होता है अपने पास x cos alpha x cos alpha plus y sine alpha equals to p, ठीक है। ये इस फॉर्म में क्या होता है, normal form में इक्वेशन होता है, और p क्या होता है, डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करता है, तो ये क्या होता है, ऑलवेज पॉजिटिव होता है। यहाँ से अगर अपन कंपेयर करके वैल्यू देखें तो कॉस अल्फा, यहाँ पे इसको अल्फा को इन्होंने क्या लिखा है, omega लिखा हुआ है, तो मैं यहाँ पे इस अल्फा को omega लिख देता हूँ, ठीक है। तो क्या आ जाएगा x cos alpha plus y sine x cos omega plus y sine omega is equals to p. तो कॉस ऑफ omega की वैल्यू क्या आ गई, रूट थ्री बाई टू, और अगर अपन साइन omega की वैल्यू देखें तो ये क्या है, वन बाई टू, और अगर परपेंडिकुलर डिस्टेंस पी की वैल्यू देखें तो वो किसके इक्वल है, फोर के इक्वल। यहाँ से अगर अपन देखें तो cos omega root three by two और sine omega one by two, तो omega की वैल्यू क्या देख सकते हैं अपन, omega की value thirty degree which means pi by six, और पी की वैल्यू क्या अपने पास फोर है, ठीक है। तो ये यहाँ पे normal form में इसकी इक्वेशन हो गई, ठीक है। और पी और omega की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे, पी की वैल्यू फोर और omega की वैल्यू थर्टी डिग्री या pi by six.
Doubtnut app पर आप पूछ सकते हैं कक्षा छह से बारह तक के Maths का कोई भी सवाल।